चलिए, सो काउंटडाउन हो चुका है शुरू, किसका जी? CSAT का, है ना। तो 2024 के पेपर आने में अब ज़्यादा समय नहीं है, because अभी तक तो हम कह रहे थे 2023, 2023 का पेपर ऐसा आया, बट अब 2023 भी जाने वाला है, हार्डली समय बचा थोड़ा सा, है ना। क्या आप ये को 2024 आ चुका है, दोनों बातों में ज़्यादा फर्क नहीं है, एक ही दिन का तो फ़र्क है, या एक मिनट बोल लो। तो आपके लिए वो एक क्षण कब आएगा या वो मोमेंट कब आएगा जब आप एग्जाम की तैयारी के लिए थोड़ा सा सीरियस हो जाओगे। मतलब हम तो देखो कर ही रहे हैं, मैं तो यहाँ पे करवा ही रहा हूँ ना, मैं तो यहाँ पे करवा ही रहा हूँ, जैसे मैं रीजन, जैसे मैं क्वांट के साथ अब आपको रीजनिंग भी करा रहा हूँ, है ना, बीच में मैंने कुछ डीआई भी डाली है, है ना, <clears throat> डाटा इंटरप्रिटेशन के भी आपके पास लेक्चर्स आए हैं, बट आप कितने सीरियस हो उसके पीछे वो आपको देखना है। रीजन क्या है इसका, why I am saying this type of questions, because आपने अभी भी प्रिपरेशन स्टार्ट नहीं करी है, आपने अभी भी प्रिपरेशन स्टार्ट नहीं करी है। सो, क्या आप सोच सकते हैं कि हम 2023 पूरा कवर कर चुके हैं और 2024 में आ गए? इसका मतलब आप ये कहोगे अब मेरा एग्जाम अगले साल नहीं, मेरा एग्जाम इसी साल है और हार्डली चार एक महीने बचे हैं, क्योंकि उसके बाद तो फिर टाटा बाय बाय वाला काम हो जाएगा, इतनी जल्दी तैयारी नहीं हो सकती। तो कब आप तैयारी शुरू करेंगे और किस मोड में आपको तैयारी शुरू करनी चाहिए, किस पेस पे आपको लेक्चर्स को लेके चलना है, किस पेस पे आपको चीज़ों को समझना है, वो अब आप कैसे समझेंगे बताओ मुझे। क्योंकि अगर आप ऐसे ही चलते रहोगे तो फिर वो दिन दूर नहीं जिस दिन कहोगे यार मैंने ना लेट कर दिया, शायद तैयारी थोड़ी और जल्दी शुरू हो सकती थी। क्योंकि जिन बच्चों ने तैयारी शुरू करनी है वो तो भैया रीजनिंग पे फोकस कर रहे हैं और साथ में क्वांट पे फोकस कर रहे हैं, बट आप क्या कर रहे हो वहाँ पे? That is the point to be noted. Clear? तो अगर आप अभी भी सोच रहे हैं तैयारी शुरू करनी चाहिए या मन में है तो बट काफ़ी दिन से विचार नहीं व्यक्त कर पा रहे हो, तो भैया हमारे साथ कीजिए। हमारे पास एक धमाकेदार ऑफर आपके लिए। क्या ऑफर है देखो, टाइमिंग्स क्या है जो हमारे पास न्यू बैच है उसकी टाइमिंग्स क्या है मेरे पास, 3 से 4:30, ठीक है। हफ्ते में 4 दिन इसकी क्लासेस हैं। उसके बाद क्या है, टोटल 180 प्लस लेक्चर्स हैं। इस 180 प्लस को मैंने ए और बी दो भागों में बांटा है, ए भाग और ये बी भाग। ए में क्या है 90 लेक्चर्स और बी में क्या है <coughs> 90 प्लस लेक्चर्स। क्लियर? <coughs> अभी 90 प्लस वाले को थोड़ा सा हम छेड़ें तो ये देखूंगा मैं क्या निकलेगा। इसमें क्या है, 15 मेरे पास प्रीवियस ईयर लेक्चर्स हैं, एमसीक्यू सेशन कितने 50 प्लस है, लाइव मेंटरशिप सेशन कितने मेरे पास 30 प्लस लाइव मेंटरशिप सेशन मेरे को देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं। क्लियर? अब ये वाले जो पहले वाले 90 है ना, ये एक्चुअली मेरा जीरो टू हीरो बैच है।
Zero to hero batch. भाई जीरो टू हीरो बैच क्यों? कि अगर आप कहो मुझे क्वांट का कुछ नहीं आता, मुझे रीजनिंग का कुछ नहीं आता, मुझे इंग्लिश का कुछ नहीं आता, मेरे पास आओ, मैं सब बताऊंगा। क्लियर? डेडिकेटेड मेंटरशिप मिलेगी आपको, वन टू वन मेंटरशिप मिलेगी आपका, वीकली टेस्ट होता है, सारी चीज़ें अभी डिस्कशन करके बता रहा हूँ, पीडीएफ लगते हैं, रिसोर्सेज लगते हैं आपके, आपको प्रैक्टिस शीट मिलती है, सब चीज़ें तो ए टू जेड सारी अप टू डेट मिल रही हैं। क्लियर? इसका मतलब नब्बे लेक्चर कैसे, पचास क्वांट के लेक्चर हैं, पच्चीस लॉजिकल के और पंद्रह आपके पास इंग्लिश के लेक्चर हैं इसमें, और ये लाइव बैच चल रहा है आपके पास। ठीक है जी। उसके बाद क्या होगा आपके पास, आपके पास सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है, देखो आपको वीकली शेड्यूल मिलता है। अगर बेसिकली मैं बात करूँ ना, आपको वीकली, आपको वीकली ना शेड्यूल मिलता है। अब किस चीज़ का शेड्यूल मिलता है? शेड्यूल मिलता है कि आपके कौन कौन से लेक्चर्स आने वाले हैं, ठीक है, कि मेरे कौन कौन से लेक्चर अपडेट होंगे। यानी बेसिकली अगर मैं बात बताऊं वीकली शेड्यूल में क्या है मेरे पास, कि मेरे पास इस वीक में कौन कौन से लेक्चर होने वाले हैं। ठीक है, सबसे पहली बात, इस लेक्चर की लेक्चर पीडीएफ मिलेगी आपको। Why these are so important? इस लेक्चर में क्या तीन चीजें मिलेंगी आपको, लेक्चर की पीडीएफ मिलेगी, ठीक है, लेक्चर के रिसोर्सेज मिलेंगे, या का चैप्टर के रिसोर्सेज मिलेंगे, बताता हूँ रिसोर्सेज क्या होता है। <coughs> नंबर तीन पे क्या, प्रैक्टिस शीट। नंबर तीन पे क्या है, प्रैक्टिस शीट मिलेगी। अब सुनो जरा इसको ध्यान से, किस तरीके से इसको फॉर्मुलेट किया जाता है, एक लेक्चर को कैसे हम देखते हैं। सबसे पहली बात, लेक्चर पीडीएफ क्या है भाई? सर बता तो दिया, बट है क्या ये लेक्चर पीडीएफ? वो पीडीएफ होगी बेटा जो मुझे लेक्चर में क्वेश्चन डिस्कस करना है, कोई डेटा डिस्कस करना है, कोई थ्योरी डिस्कस करनी है, ये लेक्चर की पीडीएफ वहां पे आएगी, मतलब आपको पीडीएफ तौर पे लगी मिलेगी लेक्चर के साथ। नंबर दो पे रिसोर्सेज। रिसोर्सेज क्या होगा? रिसोर्सेज मेरे चैप्टर का वो पार्ट होगा जिसमें कुछ थ्योरी हो सकती है, कुछ वन लाइनर हो सकते हैं, कुछ इंपॉर्टेंट डेटा फैक्ट हो सकते हैं, ठीक है, कुछ one liner short questions include हो सकते हैं। क्लियर? नंबर तीन पे क्या, प्रैक्टिस शीट। प्रैक्टिस शीट क्या होगी? प्रैक्टिस शीट वो डेटा होगा जो मैंने क्लास में करवाया, वैसे ही कुछ अच्छे क्वेश्चन विद सोल्यूशन या विदाउट सोल्यूशन जैसे भी होंगे, ठीक है, विद कीज आंसर की तो डेफिनेटली होंगी, ठीक है, वो होगा। अब ये जो मेरा बैच है ना, साढ़े चार से एक्चुअली पांच बजे तक है, तीन से पांच है, ये तीस मिनट क्या मिल रहा है? <coughs> मैक्सिमम जगह आप जाओगे ना कहीं भी दो तीन हजार का कोर्स पकड़ा देंगे, उससे फायदा कुछ नहीं, और आपको हर महीने में या दो महीने में या दो महीने छोड़ो बीस दिन में भी अगर एक डाउट सेशन दे दे तो गनीमत है, भला उनका। बट यहाँ पे क्या हो रहा है, हर लेक्चर के साथ आपको तीस मिनट का डाउट सेशन मिल रहा है। ये कह रहा हूँ यहाँ पे डिस्कस भी कर सकते हो, डिस्कशन कम डाउट सेशन बोल रहा हूँ इसको मैं। क्लियर? तो इस तीस मिनट में हम ये कर रहे हैं, हर लेक्चर के साथ है ये। क्लियर? हर लेक्चर के साथ आपको मिल रहा है, यानी वीकली आपको चार डाउट सेशन मिल रहे हैं, ध्यान रखिए। क्लियर? मतलब उस वीक का डाटा वहीं पे खत्म। ठीक है जी। उसके बाद क्या है, उसके बाद ये चीज क्लियर होगी, रिसोर्सेज और प्रैक्टिस शीट, इसको डिस्कशन भी कर रहे हैं। फिर मेरे पास आता है वीकली टेस्ट।
<coughs> फिर आता है वीकली टेस्ट, वो कब होगा? हर संडे को। <coughs> हर संडे को कब होता है मेरे पास? एक बजे। क्लियर? हर संडे को एक बजे मेरे पास मेरा वीकली क्लास टेस्ट होगा। बेसिकली इसको जो कहा जाता है वो पोर्टल पे शो देगा। अब इस टेस्ट में क्या खास है, इस टेस्ट को आप ऑनलाइन भी दे सकते हो घर बैठ के, या ऑफलाइन हमारे हेड सेंटर में आके भी दे सकते हो। Because ये जो बैच है ना, ये ऑनलाइन प्लस ऑफलाइन बैच है। <coughs> अगर आप कहीं दूर से जुड़ रहे हैं तो इसको आप ऑनलाइन भी दे सकते हैं। अगर आपने ऑफलाइन आना है, पास से है हमारे हेड सेंटर मोहाली के, तो आप मोहाली में भी आ सकते हैं हमारे पास क्लासेस लगाने, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट चीज़ है। नेक्स्ट क्या है मेरे पास, इसका सोल्यूशन। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या होती है, किसी भी चीज़ के सोल्यूशन किस तौर पे मिल रहे हैं। देखो अगर मैं आपको पीडीएफ या वर्ड फॉर्मेट में अगर मैं आपको दूं तो वो क्या होगा, X Y Z equation. But जो मेरे शॉर्टकट्स होते हैं ना, वो मैं आपको क्या दूंगा, वीडियो सोल्यूशन दूंगा इसको मैं। इसका मिलेगा आपको वीडियो सोल्यूशन। क्लियर? <coughs> संडे को टेस्ट है, मंडे को क्लास के बाद आपको अपडेट हो जाएगा, क्योंकि मंडे को हम लाइव डिस्कशन करेंगे इसकी और उसकी रिकॉर्डेड वीडियो आपकी टेस्ट में चली जाएगी। क्लियर? तो ये एक इंपॉर्टेंट चीज़ है जो हमें देखनी है कि वीकली टेस्ट के सोल्यूशन में कैसे मिल रहे हैं वीडियो के तौर पे। क्लियर? तो इट्स ऑल अबाउट दिस। ये पूरी डिटेल मैंने आपको बता दी है। इसका परचेज का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया, प्लीज अवेल कीजिए। कोई डाउट होना या कोई भी हो या फीस से रिलेटेड कोई इशू है, कुछ भी है ना, तो nine five one triple seven one six five one इस नंबर पर कॉल भी कर सकते हैं और आप इस नंबर पे व्हाट्सएप भी कर सकते हैं। कति मत सोचिए, बिल्कुल सोचने की जरूरत नहीं है, फटाफट कॉल मी या व्हाट्सएप कर दीजिए तो फिर पता चलेगा। क्लियर? चलिए नेक्स्ट है मेरे पास इसी, आ, वीडियो के डिस्क्रिप्शन लिंक में लगा हुआ है भाई अपने पास एक क्या लगा हुआ व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक, जिसे भी आप ज्वाइन कीजिए ताकि अपकमिंग वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको टाइमली मिलते रहे। क्लियर? <coughs> चलिए जी, हम कर रहे हैं ranking and order. Ranking and order का पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ रहा है। क्या है पहला क्वेश्चन देखो, Krishna is tenth from left and Rukmini is twenty first from right hand. If they interchange their position, Krishna will become fifteenth from left. What is new position of Rukmini from right hand? बड़ा अच्छा क्वेश्चन है। <coughs> कैसे करेंगे देखो इसको। सबसे पहले दो तीन चीजें देखते हैं इसमें क्या दिया। देखो ये मेरा लेफ्ट हैंड है, <coughs> ये है लेफ्ट हैंड और ये क्या अपना राइट हैंड, ठीक है। <coughs> Krishna is tenth from left, देखो लेफ्ट से टेंथ, मतलब कृष्णा टेंथ है लेफ्ट से, मैं बोल दूं ऐसे है ना, Krishna is tenth from left, यानी कृष्णा के पहले यहाँ पे कितने स्टूडेंट्स रहे होंगे या एस्पिरेंट जो भी आप लगा लीजिए नाइन रहे होंगे। Clear, simple. Rukmini is twenty first from right, अगर मैं रुक्मणी की बात करूं वो क्या है, ट्वेंटी फर्स्ट फ्रॉम राइट, यानी रुक्मणी से पहले यहाँ पे कितने हैं, <coughs> बीस व्यक्ति रहे होंगे। If they interchange their position Krishna will become fifteenth from left. <coughs> अगर इन्होंने अपनी पोजीशन चेंज कर ली तो कृष्णा क्या होगी, लेफ्ट से कितना हो गया फिफ्टींथ, मतलब यहां से यहाँ, इसका मतलब यहाँ से यहाँ अब कितने बच्चे हैं मेरे पास, पंद्रह या पंद्रह एस्पिरेंट कह लो, पंद्रह स्टूडेंट्स कह लो, पंद्रह पर्सन कह लो। क्लियर? क्या करें, what is the new position of Rukmini from right hand, मतलब रुक्मणी की लेफ्ट से पोजीशन कितनी है, मतलब रुक्मणी की राइट से कितनी है मेरे पास, ट्वेंटी वन। अब देखो जरा, सबसे पहले टोटल निकाल लो, टोटल नंबर ऑफ पर्सन या पीपल बोल लो, वो कितने हो गए। देखो यहां से यहां कितने हैं, लेफ्ट से यहां पंद्रह और बीस कितना हो गया मेरे पास, थर्टी फाइव हो गया, टोटल थर्टी फाइव हो गया, है ना। अब मुझे अगर एक पोजीशन दियो, मुझे दूसरी पोजीशन निकालने में कैसे निकालूंगा, एक पोजीशन दियो दूसरी पोजीशन निकालनी हो, how will I find out, कैसे कुछ होता है, राइट से पोजीशन लेफ्ट से position minus one is to कितना, थर्टी फाइव। कुछ यही फॉर्मूला लगाते हो आप लोग, यही फॉर्मूला अब मुझे यहां पे लगाना है। क्लियर? यही फॉर्मूला अब मुझे लगाना है, तो कैसे निकालूंगा मैं, मुझे क्या दिया हुआ है, देखो अगर मुझे क्या बोल रहा है, अगर मैं अब यहां पे आया, अगर मैं यहां पे आया तो इसका मतलब अगर मैं रुक्मणी को यहां पे लेकर, रुक्मणी की लेफ्ट से पोजीशन कौन सी होगी, दस होगी, यानी tenth plus new position minus one is to कितना होगा, थर्टी फाइव, तो ये कितना होगा, tenth plus new position is equal to कितना, थर्टी सिक्स। तो न्यू पोजीशन फ्रॉम किससे पूछी है, राइट हैंड से कितनी हुई आपके पास, और thirty six minus of ten is how much, twenty six. Option number is the correct answer. Clear? बिल्कुल आसान सा क्वेश्चन था ये, जल्दी से इसको नोट करो, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। हाँ जी, होपफुली क्लियर हो गया होगा, बड़ा आसान सा था ये, बड़े लॉजिकल से क्वेश्चन, बड़े इजी तरीके से सॉल्व हो जाते हैं। क्लियर? चलो बस ये थोड़ा सा फॉर्मूला भी याद रखिएगा। Kritika is twelfth from left, Dimple is twenty fourth from right, and if they interchange their position, Dimple becomes thirty fourth from right and what is the new position of Kritika from left? फटाफट कीजिए, वही सेम कॉन्सेप्ट है जो मैंने बताया है, इसको फटाफट कीजिए, आंसर बताइए। देखो Kritika is twelfth from left, ये लेफ्ट हो गया और ये राइट राइट हो गया। Clear? Kritika is twelfth from right hand, Dimple is twenty fourth from right hand, Dimple is twenty fourth from right hand, मतलब डिम्पल से पहले कितने यहाँ पे ट्वेंटी थ्री और यहाँ कितने इलेवन। सबसे पहले टोटल नंबर ऑफ पर्सन निकाल लेते हैं। If they interchange their position, Dimple becomes thirty fourth from right, मतलब अगर डिम्पल यहाँ पे आती है तो डिम्पल यहाँ से कितना हो गया, थर्टी फोर्थ रैंक हो गया डिम्पल का, थर्टी फोर्थ फ्रॉम राइट, यानी टोटल नंबर ऑफ पर्सन कितने हैं आप क्या हो गया भाई, थर्टी फोर प्लस इलेवन कितना हो गया, 45 टोटल आ गए। अब जल्दी से वही फॉर्मूला लगाओ, बताओ मुझे कितना आ रहा है। मतलब अब क्या बोला है, what is the new position of Kritika from left, clear. अब लेफ्ट से बतानी है तो क्या होगा, 24 फ्रॉम लेफ्ट या न्यू पोजीशन बोलो, माइनस वन is equal to कितना, 45, तो 24 plus new position is equal to 46, तो न्यू पोजीशन क्या आ गई, 46 माइनस और 24 इज इक्वल टू कितना, 22। Option number A is the correct one, clear. तो ये दोनों आसान क्वेश्चन थे जो भी हमने किए। नेक्स्ट पे चल रहा हूं मैं। चलिए जी, ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है। अब मिनिमम मैक्सिमम वाला केस कौन सा है, जब ओवरलैप कर जाते हो आप लोग, उसको मैं बताऊंगा, ठीक है। देखो क्या बोल रहा है, in a row of, uh, boys A is fourteen from left whereas B is eighteen from right hand. चलो भाई, ये लेफ्ट हो गया और ये क्या हो गया अपने पास, राइट हो गया। In a row of boys A is fourteen from left, A is fourteen from left, मतलब ए से पहले कितने हैं, 13 स्टूडेंट्स हैं, ठीक है। Eighteen from right hand and whereas B is eighteen from right hand, B is eighteen from right hand, मतलब इसके पहले कितने, 17 है। If there are 5 person between them, इसका मतलब क्या है, इनके 5 पर्सन है बिटवीन। तो सिंपल सिंपल देखो, मैक्सिमम के केस में क्या होगा, ये ओवरलैप नहीं करेंगे। मैक्सिमम केस में सीधा सीधा क्या करना है, जो नंबर दिए फोर्टीन प्लस एटीन प्लस फाइव, ये कितना हो गया, बत्तीस प्लस पाँच थर्टी सेवन, मतलब 37 दो में दिया हुआ है, एक तो सी में दिया हुआ और एक डी में दिया। अब मुझे कंफर्म करना है कि मेरा आंसर क्या सही है। यहां तक होपफुली क्लियर होगा। अब देखो दूसरा केस क्या बोल रहा है, मिनिमम मैक्सिमम का केस निकल गया, मिनिमम का केस होगा जब ओवरलैप करेंगे। इस केस में क्या देखो, ये लेफ्ट हो गया, ये राइट हो गया, clear. In a row of boys A is fourteen from left, मतलब ए क्या है, फोर्टीन है लेफ्ट से, and whereas B is eighteen from right, मतलब ऐसा हो सकता है कि बी यहां पे हो एटीन फ्रॉम राइट। अब इस केस में सिंपल आपने क्या करना है, कुछ नहीं करना, ध्यान रखना मेरी बात, उनके बिटवीन कितने, 5, मतलब position of person 1 plus position of person 2 minus जितने बिटवीन है माइनस टू, ये करना आपने। जब आपको मिनिमम मैक्सिमम का केस दिया हो, आपने क्या करना है, आपने सिर्फ इतना सा ध्यान रखना है कि जो पोजीशन 1 है, यानी पहली पोजीशन कितनी है एटीन्थ, दूसरी कितनी है फोर्टीन्थ, माइनस बिटवीन कितने 5 और माइनस दो। माइनस दो क्यों, क्योंकि ये ओवर इंटरचेंज करेंगे तो दो बार पोजीशंस को गिना जाता है, क्लियर। तो 32 माइनस 7 कितना आ गया, आंसर इज 25। ध्यान रखिएगा, बहुत अच्छा क्वेश्चन था, ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल सही उत्तर है, क्लियर। तो ये बहुत आसान आसान से क्वेश्चन है, रैंकिंग एंड ऑर्डर बड़ा इजी से आता है, इसके ज्यादा सेशन में रखूंगा अभी नहीं, एक से दो ही होंगे, क्लियर। चलिए भाई नेक्स्ट, चलो भाई <coughs> ये भी एक टाइप है रैंकिंग एंड ऑर्डर की, प्लीज इसको भी देख लेते हैं। A B C D and E have different ages. C is elder than E, D is younger than C. Elder और यंगर का मतलब पता है ना, एल्डर का मतलब बड़ा और यंगर का मतलब छोटा। B is elder than C but not the oldest. कह रहा भाई बी सी से तो बड़ा है बट वो सबसे बड़ा पर्सन नहीं है। Who is among the following is the youngest, भाई सबसे छोटा कौन सा? देखो A B C D E कौन कौन से भाई मेरे पास पांच है, A B C D and E, पांच है। C is elder than E, C किससे? C is elder than E, ठीक है। D is younger than C, अब डी सी से यंगर है, मतलब ऐसे बोलूंगा मैं D is younger than C, C is elder than E, तो भैया सी बड़ा होगा किससे? डी से, कंफर्म है। तो यंगर का मतलब छोटा, B is elder than C, B is elder than C मतलब ऐसा हो सकता है कुछ, ठीक है। B is elder than C but not the eldest, but not the oldest, मतलब ओल्डेस्ट नहीं है, एल्डर है बट ओल्डेस्ट नहीं है। अच्छा, इसका मतलब डेफिनेटली कौन होगा? अच्छा, who among the following is the youngest, E D C either one और टू। देखो मैं सपोज करके चलूं, देखो ए का मुझे कुछ नहीं बोला, ना छोटा ना बड़ा, तो यहां लगा के चलूं ए को, ऐसे कुछ हो सकता है ए। इनको आप किसी भी कंडीशन में ले लो, इसको आप किसी भी कंडीशन में ले लो, चाहे आप ले लो A greater than B greater than C greater than E greater than D, चाहे क्या बोल लो A greater than B greater than C greater than D greater than E. तो इस केस में क्या हो रहा है, हमेशा आप क्या देखोगे डी और ई सबसे पीछे आ रहे हैं, ठीक है। कैन नॉट डिटरमाइन है तो डेफिनेटली मुझे मान के चलना पड़ेगा कि ए सबसे बड़ा है, तो इस केस में क्या होगा, या तो डी या ई, तो आंसर क्या आ गया आइदर वन और टू। ध्यान रखिएगा छोटा सा क्वेश्चन है, इसको आप लेके चलेंगे, कंसिडर करके चलना है इसको ऐसे। क्लियर, इजी क्वेश्चन था। चलिए नेक्स्ट पे चल रहा हूं मैं। <coughs> Next is Ramesh is richer than Satish but Jaya is less richer than Ramesh. और Ram is less richer than Jaya but richer than Satish but is not as rich as Ramesh. Ramesh is less rich than Naveen, the richest among them is. देखो Ramesh is richer than Satish, Ramesh is richer than Satish. अच्छा मुझे रिचेस्ट बताना है, ठीक है। नेक्स्ट क्या दिया, Jaya is less richer than Ramesh, मतलब रमेश की बात करें, जया, जया क्या है, रमेश से कम अमीर है। Ram is less richer than Jaya, मतलब राम यहां पे आ गया, ठीक है, बट रिचर देन सतीश। अब अगर मैं बोलूं ऐसा चलेगा, सिंपल सिंपल, इस रिलेशन से मुझे क्या पता चला कि सतीश रमेश से अमीर नहीं है या बड़ा नहीं है, है ऐसा ही कुछ है। तो भाई सतीश क्या हुआ, मतलब बेसिकली रिचर की बात की गई है, अगर ग्रेटर देन लेस देन केस में तब भी आप ऐसा लिखोगे। इसका मतलब सतीश और रमेश का बिल्कुल कंफर्म हो गया, जय और राम का कंफर्म हो गया। अब क्या बोल रहे हैं, Jaya is richer than Satish, Jaya is richer than Satish, clear, but not as rich as Ramesh, ठीक है जी, Ramesh is less richer than Naveen. इसका मतलब भैया नवीन जी मुझे लग रहे हैं सबसे बड़े होंगे या सबसे आप क्या कहोगे इन यहाँ पे क्या है रिचर देन, तो option number C is the right answer, clear. तो दो तीन केसेस को मिला के भी अगर दिए हो ना कोई बड़ी बात नहीं, हम कर लेंगे इसको, क्लियर। चलिए नोट कीजिए फटाफट, <coughs> चलें, चलो भाई। In a row of girls in which all the girls are facing towards north, मतलब नीचे की तरफ ले लो, Pinky is twenty first position from right hand, left है राइट है, तो पिंकी कहां पे है, पिंकी है twenty first from right hand. Rinki sits ten to the left of Pinky, मतलब पिंकी से टेन लेफ्ट यहाँ, मतलब रिंकी कहाँ है आपके पास टेन, यानी थर्टी फर्स्ट फ्रॉम राइट, इसके राइट में दस राइट में है। If Minki who is seventeenth from the left hand, अब मिंकी कहां पे है, seventeenth from left hand is fourth to the right of Pinky, मतलब पिंकी से राइट बीस उन्नीस अठारह सत्रह, यानी सत्रहवीं पोजीशन पे कौन, Minki, Minki is seventeenth from left hand. इसका मतलब अगर मैं बात करूं, और सॉरी ये राइट से आ गई क्योंकि यहां इसके चार यहां थी, और एक और चीज दी है कि मिंकी लेफ्ट से ना कितने पे, सेवनटीन पे। आप दो चीजें कर सकते हो, इसके पहले कितने होंगे सोलह, और यहां से भी कितना सत्रह, सत्रह प्लस सोलह कितना होंगे थर्टी थ्री, या क्या कर दो, इसके लेफ्ट से पोजीशन पता राइट से पोजीशन पता, माइनस वन कर दो, कितना हो गया सत्रह प्लस सत्रह माइनस वन कितना हो गया थर्टी थ्री, क्लियर। ये आप क्या कर सकते थे, इसके पहले कितना है, यहां से यहां कितने हैं सेवनटीन्थ रैंक पे है, और इसके बाद कितने हैं सोलह, कितना हो गया थर्टी थ्री। आप कैसे मर्जी कर लेते हैं, आंसर आपका ऑप्शन नंबर डी ही आना था हर हाल में, क्लियर। तो भैया please students like share subscribe जरूर कीजिए वीडियो को, ये बहुत अच्छे आपके पास लेक्चर्स आ रहे हैं, क्लियर, इजी क्वेश्चंस हैं। <coughs> अभी हम इनके प्रीवियस ईयर भी डिस्कशन करेंगे एक दो दिन में, क्लियर। चलिए नेक्स्ट मैं बता दूं, जो हमारा न्यू बैच है वो स्टार्ट हो चुका है, जिसकी टाइमिंग क्या दी है मुझे, तीन से लेकर साढ़े चार तक दी हुई है। चार डेज अ वीक क्लासेस आने वाली हैं आपके पास, टोटल एक सौ अस्सी लेक्चर हैं। ये आपके पास online plus offline live batch है आपके पास, क्लियर। जो इसको मिल रहे हैं ए बी सेक्शन है, नब्बे आपको लाइव लेक्चर मिल रहे हैं, और ये आपके पास प्री रिकॉर्डेड लेक्चर्स है नाइन्टी प्लस, नब्बे में पचास क्वांट मिल रहे हैं, पच्चीस लॉजिकल और पंद्रह आपको इंग्लिश के डेडिकेटेड लेक्चर्स मिल रहे हैं, क्लियर। कोई डाउट हो तो nine five one triple seven one six five one इस नंबर पर कॉल या व्हाट्सएप दोनों कर सकते हैं स्टूडेंट्स आप, क्लियर।
व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक <coughs> दिया हुआ आपको, प्लीज इसे भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। क्लियर। नेक्स्ट है मेरे पास माइक्रो कोर्स। देखो माइक्रो कोर्सेज एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां पे आप अपनी तैयारी को फाइनलाइज कर सकते हो, या आप ये बोल सकते हो कि मेरी तैयारी को मैं एक ऐसे मुकाम पे लेके जाऊं कि बस मैं कहूं कि हाँ मेरी तैयारी बहुत अच्छी हो चुकी है, मतलब फाइनलाइज ही करना हुआ इस बात को भी। क्लियर। या आप ये कहो कि अगर कोई चैप्टर, पर्टिकुलर चैप्टर आपको परेशान कर रहा है, कोई पर्टिकुलर चैप्टर आपको परेशान कर रहा है, तो उसके साथ कैसे डील करना है? क्या उसके लिए मुझे पूरा कोर्स खरीदना पड़ेगा? क्या मुझे दस जगह जाके देखना पड़ेगा? नहीं, मुझे कुछ नहीं करना, मुझे सिर्फ abhimanu IAS के पोर्टल पे जाना और वहां से वो परचेज कर लेना। कैसे परचेज करेंगे पूरी डिटेल <coughs> उस माइक्रो कोर्स के कोई भी चैप्टर हो, टॉपिक हो, सब टॉपिक हो, सब आप परचेज कर सकते हैं, वो भी चंद कुछ रुपए देके। कैसे मैं आपको बताता हूँ वन बाय वन, प्लीज इसको नोट कीजिएगा। क्लियर है? और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको फुल कोर्स का लिंक, माइक्रो कोर्स का लिंक और व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक दिया गया, अवेल कर लीजिए आज के आज। ठीक है, चलिए <coughs> चलिए सबसे पहले चूज एग्जाम करेंगे। I am looking for CSAT। ठीक है, सब कुछ है। देखिए यहाँ पे सारे सब्सक्रिप्शन है, यहाँ पे वीडियो कोर्सेज हैं, टेस्ट कोर्सेज और यहाँ पे माइक्रो कोर्सेज मेरे पास देखने को मिल रहे हैं, लेकिन डिस्क्रिप्शन में बॉक्स में दिया गया। सबसे पहला आप अच्छा काम क्या करें, यहाँ पे अपना दस डिजिट का मोबाइल नंबर डालिए। अगर नहीं डालना भूल रहे हो या कुछ दिक्कत है या आपको नेटवर्क की कोई इशू रहता है तो nine five one triple seven one six five one जो नंबर मैंने शुरू में दिखाया था ना, उस नंबर पे भी आप कॉल या व्हाट्सअप कर सकते हैं। इसके बारे में भी अगर जानना हो आप तो, ठीक है। सबसे पहले <coughs> मैथ एंड मेंटल एबिलिटी की बात करूंगा, जो ऑलमोस्ट आपके पास आ रहा है, काफी तीस से पैंतालीस पैंतीस क्वेश्चन आ रहे हैं। जैसे पूरा बंडल कितने का है, thirty five hundred sixty two. But if you do not want to purchase that, आपको नहीं लेना है तो क्या लेंगे आप, नंबर सिस्टम लेना हो तो नंबर सिस्टम ले सकते हैं। और सबसे खास बात बता दूं, हर लेक्चर के साथ आपको छह मिनट का ट्रायल दिया गया, जहां पे वीडियो लेक्चर्स अवेलेबल है। नो आपको वेब नोट्स दिए जा रहे हैं साथ में लेक्चर के, और आपको four twenty three multiple choice question. भाई वेब नोट्स क्या है? वेब नोट्स आपका वो डाटा होगा, जैसे रिसोर्सेज की बात कर रही थी मैंने वहां पे, यस, कि लेक्चर में रिसोर्सेज मिल रहे हैं। यहाँ पे क्या है, यहाँ पे ऑलमोस्ट वही वेब नोट्स हैं कि आपको इसमें चैप्टर की थ्योरी दी हो सकती है, कोई एक्सटर्नल डाटा हो सकता है, ठीक है, कोई शॉर्ट क्वेश्चंस हो सकते हैं जो चैप्टर को समझने में इजीली आपकी मदद करें। बेसिकली थियोरेटिकल पार्ट होता है यहाँ पे। क्लियर। क्वेश्चंस तो हमारे यहाँ दे ही गए हैं। अब इन क्वेश्चंस का कैसे यूज कर सकते हैं? बेसिकली ये क्वेश्चन नहीं है, ये आपके पास क्वेश्चन बैंक है आपका, मतलब आप इसको टेस्ट के तौर पर भी दे सकते हैं। जब आप जुड़ेंगे तो आपको डेफिनेटली मैं खुद कॉल करके बताऊंगा। छह मिनट का ट्रायल है, देखो दस लेक्चर्स हैं, तीन सौ चौबीस से दस लेक्चर, ऑलमोस्ट घंटे से डेढ़ घंटे का एक लेक्चर है, खत्म इसके अंदर सब कुछ। क्लियर। मतलब नंबर सिस्टम सिंप्लीफिकेशन से चौदह रुपए का चार लेक्चर, आप परसेंटेज कीजिए, permutation combination, time and distance हो गया आपका, एवरेज हो गया, नंबर सीरीज, लाइन चार्ट। देखिए मैं बोल रहा था ना टॉपिक सब टॉपिक, लाइन चार्ट डीआई का सब टॉपिक है, तो डीआई पूरा करने की जरूरत नहीं है। अगर सिर्फ लाइन चार्ट करना तो फिफ्टी वन रुपीज का एक लेक्चर, एक वेब नोट्स और one thirty eight multiple choice questions आपको देंगे, जिसमें प्रीवियस ईयर भी आपके इंक्लूड है स्टूडेंट्स। क्लियर। इसी तरीके से हर लेक्चर के साथ आपको सब कुछ दिया गया, ठीक है।
नेक्स्ट है मेरे पास लॉजिकल रीजनिंग, जिसकी हम अभी तैयारी कर रहे हैं, ठीक है। जैसे लो-, जैसे पजल टेस्ट की बात करें, 247 रैंकिंग एंड ऑर्डर जो अभी हम कर रहे हैं, 130 रुपये में 6 लेक्चर्स हैं, 6 लेक्चर्स, एक वेब नोट्स और 203 मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आपको देखने को मिल रहे हैं इसमें। क्लियर? वेब नोट्स में सारी थ्योरी है, 6 बढ़िया लेक्चर मिल रहे हैं आपको, और देखो 200 से ज़्यादा क्वेश्चंस मिल रहे हैं, और सिर्फ कितने में, सिर्फ, सिर्फ 130 रुपये में। क्लियर? स्टेटमेंट का डायरेक्शन हो गया, सिलोजिज्म हो गया आपके पास, cube and dice, coding decoding, blood relation, data sufficiency, alphanumeric series, clock, आपका कैलेंडर हो गया, लॉजिकल वेल डायग्राम, ठीक है जी। आपका सिटिंग अरेंजमेंट, आपका analogy, insert the missing character, logical alphabets, mirror and water images, आपका काउंटिंग फिगर्स हो गया, अर्थमेटिक रीजनिंग, क्लासिफिकेशन, सब हर एक चैप्टर के साथ आपका वीडियो लेक्चर है आपके पास। आपको 6 मिनट का ट्रायल दिया गया है, वेब नोट्स और मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन। इसी तरीके से जो मॉड्यूल है वो आपका तैयार किया गया इंग्लिश के लिए। क्लियर? इंग्लिश में क्या है, 412 रुपये का है, 348 का कॉम्प्रिहेंशन है, 6 लेक्चर्स, एक web notes, almost 1000 questions and word building. मैं आपको एक ही राय दूंगा, अगर एज अ मेंटर मेरी बात मानो, जब आप ये खरीदो ना कॉम्प्रिहेंशन, तो प्लीज ये खरीद लो, 65 रुपीज में कुछ नहीं जाता, बट आपको इंपॉर्टेंट टॉप पे आपको इंपॉर्टेंट एक्चुअली वर्ड्स मिल जाएंगे। कौन से वर्ड्स मिलेंगे? Course cover frequently ask question on antonym and synonym in various exam. तो अलग-अलग एग्जाम्स में जो क्वेश्चन आए हुए हैं उनका एक ये लगा लो मेल है इसमें सारा का सारा, है ना। तो ये प्लीज अवेल कीजिए, इसके साथ आपको बहुत फायदा मिलेगा। क्लियर? अब नेक्स्ट डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिलने वाला है आपके लाइव बैच का, और आपके नेक्स्ट आपको क्या मिलेगा, व्हाट्सएप ग्रुप का, और उसके बाद Micro Courses का। देखो नेक्स्ट मेरे पास क्या है, मेरे पास वो मेरे बच्चे हैं प्यारे, जिन्होंने कभी भी csat को हल्के में नहीं लिया। इन्होंने सबसे पहले csat को प्रेफरेंस दी कि पता था जीएस तो हमें कोर में करना ही है, तो जीएस की तैयारी तो हमारी चली रही है, बट csat क्या 2 महीने में हो जाएगा? इनमें से एक भी स्टूडेंट ऐसा नहीं जिन्होंने पूरा टाइम ना दिया उस csat को। मैं अभी बता रहा हूँ आपको, जैसे मैं बात करूं मिस्टर स्पर्श की 51 रैंक, अर्नब का 56 रैंक, जतिन का 91, दिव्या का 105, 22-23 की सिलेक्शन हमारी, समझ आ गई बात? तो दीज आर रैंक होल्डर्स। ये रैंक होल्डर क्यों है? क्योंकि इन्होंने csat को उतनी ही प्रेफरेंस दी जितने इन्होंने जीएस को दी, इसीलिए रैंक है इनके पास, और इसीलिए इन्होंने ये लिखा हुआ। देखो, thank you so much to all the team for the efforts and all you put in my journey. किसने लिखा ये? मिस्टर अर्नब मिश्रा, जिनका 51 रैंक था। एक पढ़ के बता दिए, बाकी मैं कह रहा हूं मत खरीदो, मत खरीदो भाई हमसे कोर्स मत खरीदो, बट एक्चुअली इनकी जर्नी के बारे तो देखो कि इन्होंने क्या लिखा हुआ, देखो ठीक है, इन्होंने क्या लिखा हुआ है कि क्यों हम 25 साल से 2200 प्लस सिलेक्शन के साथ नंबर 1 बने हुए हैं आज भी। इसके पीछे की रीजन है, इसके पीछे कला है। कौन सी कला? One to one mentorship dedication ली कि अगर हमें लगता है कोई बच्चा उतना परफॉर्म नहीं कर पा रहा जितना उसको करना चाहिए, तो हम पूछते हैं, टीम उसे पूछती है, इंडिविजुअली भी टीचर पूछते हैं। जैसे csat में उसको क-, क्वांट में दिक्कत आ रही है, मैं पूछूंगा बेटा बताओ मुझे क्या दिक्कत है, पर्सनली बैठ के।
तो यही होती है वन टू वन मेंटरशिप, कि उसको बताओ कि कैसे करनी है चीज़ों को, कैसे आप मॉड्यूल, मॉड्यूल करेंगे चीज़ों को, कैसे कम टाइम में ज़्यादा आप एफिशिएंसी निकाल सकते हैं। घर जाके कितना पढ़ने की जरूरत है, कि बच्चे पूरा दिन CSAT पढ़ते हैं वो भी गलत है, कई बच्चे बिल्कुल नहीं पढ़ते वो भी गलत है। लेक्चर के बाद एक से डेढ़ घंटा, एक घंटा मैक्सिमम आप पढ़ेंगे तो काम चल जाएगा आपका, ईजिली आप क्वालिफाई कर पाएंगे। क्वांट में कुछ मुश्किल लग रहा है तो रीजनिंग से उसको उठाओ, रीजनिंग से लग रहा है तो इंग्लिश में कौन बताएगा, वो हम बताएंगे, बट वो जब भी बता पाएंगे जब आप हमसे जुड़ेंगे। क्लियर? तो इसके लिए आपको जुड़ना पड़ेगा, लिंक द डिस्क्रिप्शन में। Please like share subscribe the channel as well as the video. Thank you.